Hello everyone, welcome to Slate and Pencil. और ये है बैक टू बेसिक, जहां हम क्लियर करते हैं दो मिनट में आपके सारे क्वेरीज। तो आज की क्वेरी है difference between Bryophyta and Pteridophyta. आगे बढ़ने से पहले Subscribe कर लो एंड बेल आइकन दबाना ना भूलना। दोस्तों, ब्रायो एंड Pteridophyta के डिफरेंस से पहले थोड़ा प्लांट किंगडम के बारे में समझते हैं। प्लांट किंगडम फर्दर दो सब किंगडम्स में डिवाइडेड है, क्रिप्टोगैमस एंड फेनेरोगैमस। फेनेरोगैमस में एडवांस प्लांट्स थे जैसे angiosperms and gymnosperms. Angiosperm and gymnosperm का एक क्विक कंपैरिजन वीडियो पहले ही चैनल पे अपलोड कर दिया है, अगर आपने नहीं देखा है तो लिंक्स डिस्क्रिप्शन में है, आप ज़रूर चेक कर लें। क्रिप्टोगैमस में प्रिमिटिव प्लांट्स को रखा गया था, इनके ना तो सीड थे और ना ही फ्लावर्स, तभी इनका नाम क्रिप्टोगैमस पड़ा। क्रिप्टो का मतलब है सीक्रेट एंड गैमस का मतलब है रिप्रोडक्टिव ऑर्गन, यानी सीक्रेट रिप्रोडक्टिव ऑर्गन वाले प्लांट ही क्रिप्टोगैमस में रखे गए थे। फ्रेंड्स, अगर आपको क्रिप्टोगैमस एंड फेनेरोगैमस के ऊपर एक कंप्लीट वीडियो चाहिए तो प्लीज़ नीचे कमेंट करें। अब आते हैं टॉपिक की ओर। क्रिप्टोगैमस में तीन डिवीजन हैं, Thallophyta, Bryophyta and Pteridophyta. Bryophyta non vascular plants हैं, यहाँ जाइलम एंड फ्लोएम नहीं मिलते। आज हमें ब्रायोफाइटा के 20,000 स्पीसीज पता हैं। ब्रायोफाइटा गैमेट्स के थ्रू रिप्रोड्यूस करते हैं और इन्हें रिप्रोडक्शन के लिए वाटर की ज़रूरत होती है, जस्ट लाइक एम्फीबियंस। तभी इन्हें amphibians of the plant kingdom भी कहा जाता है। वहीं Pteridophyta वैस्कुलर प्लांट्स हैं, यहाँ जाइलम एंड फ्लोएम मिलते हैं। Pteridophyta स्पोर्स के थ्रू रिप्रोड्यूस करते हैं और इन्हें ट्रू फर्न या snake of the plant kingdom कहते हैं, बिकॉज ये पहले प्लांट थे जो ब्रायोफाइटा के बाद इवॉल्व हुए थे, यानी एम्फीबियंस के बाद स्नेक। फ्रेंड्स, अब ब्रायोफाइटा एंड Pteridophyta में कुछ मेजर डिफरेंसेस के बारे में देखते हैं। ब्रायोफाइटा नॉन वैस्कुलर प्लांट्स हैं, जबकि Pteridophyta थोड़े एडवांस एंड वैस्कुलर प्लांट्स होते हैं। Bryophyta leafy and thalloid shape के होते हैं, लेकिन Pteridophyta की body stem, leaves and root में अच्छी तरह से डिवाइडेड होती है। एंकरेज या सपोर्ट के लिए ब्रायोफाइटा में फॉल्स रूट्स होते हैं जिसे हम राइजोइड्स कहते हैं, जबकि Pteridophyta में ट्रू एंड डिस्टिंग्विश्ड रूट नजर आते हैं। ब्रायोफाइटा के लाइफ साइकिल में गैमेटोफाइट स्टेज ज़्यादा डोमिनेंट स्टेज है, वहीं Pteridophyta में स्पोरोफाइट डोमिनेंट स्टेज देखा गया है। ब्रायोफाइटा के सेल्स हैप्लोइड होते हैं, यानी कि एन, वहीं Pteridophyta डिप्लॉइड सेल्स के साथ होते हैं, double N. Mosses, liverworts, hornworts ये सभी ब्रायोफाइटा के कुछ एग्जाम्पल हैं, जबकि spike moss, club moss and ferns ये सभी Pteridophyta के कुछ एग्जाम्पल हैं।
तो ये था quick comparison between Pteridophyta and Bryophyta. ऐसे और वीडियोस के लिए Subscribe करें the Slate and Pencil और अपनी अगली क्वेरीज नीचे कमेंट करें। Thanks for watching.